भारत के स्टार बल्लेबाज Suryakumar Yadav इस वक्त कमाल की फॉर्म में चल रहे हैं। न्यूजीलैंड के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज में भी उन्होंने अपनी फॉर्म को बनाए रखा और सीरीज के दूसरे मैच में शानदार शतकीय पारी खेली। वहीं सीरीज के पहले उन्होंने टी ट्वेंटी विश्व कप में भी बल्ले से धमाका करते हुए तीन अर्धशतक जड़े थे। Suryakumar Yadav को टीम इंडिया का 360 डिग्री प्लेयर भी कहा जाता है। अब उनकी बैटिंग को लेकर ऑस्ट्रेलिया के स्टार ऑलराउंडर Glenn Maxwell ने बड़ी बात कही है। आईपीएल में आरसीबी के लिए खेलने वाले Glenn Maxwell इन दिनों अपने एक बयान को लेकर सुर्खियों में बने हुए हैं। दरअसल उनका ये बयान 360 डिग्री बल्लेबाज Suryakumar Yadav से जुड़ा हुआ है। दरअसल यादव ने 20 नवंबर को बे ओवल में न्यूजीलैंड के खिलाफ दूसरे टी ट्वेंटी में अपनी बल्लेबाजी से धमाल मचाते हुए अपना दूसरा टी ट्वेंटी शतक जड़ दिया। उनकी इक्यावन गेंदों में नाबाद 111 रन की पारी ने भारत को पैंसठ रन से जीत दिलाई, जिसे देखने के बाद मैक्सवेल ने The Grade Cricketer podcast पर बोलते हुए कहा, मुझे नहीं पता था कि खेल चल रहा था, लेकिन मैंने बाद में स्कोरकार्ड देखा और फिंच को उसकी तस्वीर भेजी और कहा, ये आदमी क्या कर रहा है? वो पूरी तरह से अलग ग्रह पर बल्लेबाजी कर रहा है। दूसरों का स्कोर देखो और फिर वो 50 में 111 स्कोर करता है। मैंने अगले दिन पारी का रिप्ले देखा और ये शर्मनाक है कि वो हर किसी से बहुत बेहतर है। ये देखना लगभग कठिन है। वो हमारे पास मौजूद किसी भी खिलाड़ी से बेहतर है। भारत में आईपीएल खेलने वाले खिलाड़ियों को दुनिया की सभी लीगों से ज़्यादा पैसा मिलता है, इसलिए विश्व भर के खिलाड़ी आईपीएल में खेलने के लिए काफ़ी बेताब रहते हैं। हालांकि बीसीसीआई के नियम के अनुसार कोई भी भारतीय किसी भी घरेलू टी ट्वेंटी लीग में हिस्सा नहीं ले सकता है। उसके बावजूद भी मैक्सवेल से पूछा गया कि क्या आप बिग बैश लीग में Suryakumar को खरीद सकते हैं, जिस पर Glenn Maxwell ने हंसते हुए कहा, हमारे पास पर्याप्त पैसे नहीं है। उन्हें खरीदने के लिए हमें हर खिलाड़ी के कॉन्ट्रैक्ट को बर्खास्त करना होगा। हम बिग बैश लीग में Suryakumar Yadav का खर्च नहीं उठा पाएंगे, भले ही हमारे पास कितना भी पैसा हो। हमें सभी खिलाड़ियों को बाहर करना होगा, पैसा बचाना होगा और फिर उम्मीद है कि वो सहमत होंगे। दोस्तों, Suryakumar Yadav को लेकर आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।